हेलो फ्रेंड्स, आज हम सॉल्व करेंगे SSC GD का तीसरा मॉक टेस्ट। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। मॉक टेस्ट शुरू करने से पहले हम 2021 के टॉप फाइव current affairs को current affairs के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो पहला सवाल है, किस केंद्र शासित प्रदेश में एक महीने का अभियान पानी माह जल माह अभियान शुरू किया गया है? तो फ्रेंड्स ये शुरू किया गया है लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, कवल प्लस कार्यक्रम किस राज्य की पहल है? तो ये जो कवल प्लस कार्यक्रम है ये केरल राज्य की पहल है। तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, ऑस्ट्रेलिया में जज नियुक्त होने वाले पहले भारतीय कौन बने? तो फ्रेंड्स ऑस्ट्रेलिया में जज नियुक्त होने वाले पहले भारतीय कौन है? ये है प्रदीप सिंह टिवाना। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, प्रदीप सिंह टिवाना। अगला सवाल है, क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, एच डी I index 2020 में कौन सा देश पहले स्थान पर है? तो नॉर्वे देश पहले स्थान पर है और हमारा भारत वन थर्टी फर्स्ट रैंक पर है। ये पॉइंट भी आप याद रखिएगा। अगला सवाल है, अगला सवाल है 2020 का प्रतिष्ठित इंजीनियर पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये दिया गया है विनोद कुमार यादव को। ये पॉइंट भी आप याद रखिएगा, ऑप्शन ए विनोद कुमार यादव। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का मॉक टेस्ट जो कि 11 फरवरी 2019 के तीसरे शिफ्ट का है। तो इसका पहला सवाल है, जब किडनी सही तरीके से काम करना बंद कर देती है तो अपशिष्ट उत्पादन और खून से अतिरिक्त द्रव्य को निकालने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है डायलिसिस। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पाने वाले सबसे कम उम्र के प्राप्तकर्ता कौन है? तो इसका जवाब है अभिनव बिंद्रा। कौन है? अभिनव बिंद्रा। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। बात फ्रेंड्स बात करें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 की, तो ये पांच खिलाड़ियों को मिला है। पहली है, पहला है मरियप्पन थंगवेलु जो कि एक पैरा एथलेटिक्स खिलाड़ी है। सेकंड है विनेश विनेश फोगाट जो कि कुश्ती खेल से बिलोंग करती है। थर्ड है रोहित शर्मा जो कि क्रिकेट से है। और फोर्थ है मनिका बत्रा जो कि टेबल टेनिस प्लेयर है। और फिफ्थ है रानी रामपाल जो कि एक हॉकी खिलाड़ी है। अगला क्वेश्चन नंबर थर्ड है, अर्थशास्त्री डैश ने 1998 में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया है। तो ये किया है अमर्त्य सेन ने। को किसने किया है? अमर्त्य अमर्त्य सेन ने किया है।
नोबेल पुरस्कार की, तो इसकी शुरुआत कब से हुई थी? नाइनटीन वन से हुई थी। नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय पुरुष कौन है? ये है रविंद्रनाथ टैगोर और इन्होंने 1930 में ये पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में जीता है, गीतांजलि पुस्तक के पुस्तक के लिए जीता है। अगला, अगली है भारत भारतीय प्रथम भारतीय महिला कौन है? ये है मदर तेरेसा। 1979 में इन्होंने नोबेल पुरस्कार जीता है, जो जो कि शांति क्षेत्र में दिया गया था इन्हें। अगला सवाल है, लक्षद्वीप समूह डैश में स्थित है। तो लक्षद्वीप समूह कहाँ स्थित है? ये ये स्थित है अरब महासागर में। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, लठमार होली कहाँ मनाई जाती है? तो फ्रेंड्स, ये जो लठमार होली है ये उत्तर प्रदेश के बनारस और नांदगांव में मनाई जाती है। तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, माय एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ आत्मकथा किसकी है? माय एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ ये आत्मकथा जो है ये महात्मा गांधी जी की है। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, विषाणुओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो विषाणुओं के अध्ययन को वायरोलॉजी कहा जाता है। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है, जम्मू और कश्मीर को कौन से अनुच्छेद धारा के तहत विशेष दर्जा दिया गया है? तो कौन से धारा के तहत दिया गया है? तीन सौ सत्तर, थ्री सेवेंटी। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अभी फ़िलहाल इसे रिमूव कर दिया गया है, भारत सरकार द्वारा इसे अभी हटा दिया गया है। अगला सवाल है, भारतीय संविधान का नागरिक नागरिकत्व की धारा किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो ये प्रेरित है यूके देश से। हमारा ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, निम्न में से कौन पानी के साथ प्रति प्रतिक्रिया करता है? तो ये करता है, कौन करता है? कैल्शियम करता है। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, भारत सरकार में युवा मामलों और खेलों के लिए वर्तमान कैबिनेट मंत्री कौन है? तो ये कौन है? राजवर्धन सिंह राठौड़। अभी के कौन है? किरण रिजिजू। किरण रिजिजू, ये पॉइंट भी आप याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट है, भारत के नए तंत्र में अदालतों का पदानुक्रम शामिल है जिसमें डैश सर्वोच्च है। तो ग्राम पंचायत सर्वोच्च है। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, 300 कैच लटकने वाले भारत के पहले विकेट कीपर कौन है? तो महेंद्र सिंह धोनी है। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
अगला सवाल है, यथा जून 2018 भारतीय फुटबॉल खिलाड़ी डैश दुनिया के दूसरे सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी बने। तो कौन से खिलाड़ी बने? सुनील छेत्री। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, हवा मह, हवा महल कौन से शहर में स्थित है? तो ये जो हवा महल है ये राजस्थान के जयपुर में स्थित है और इसका निर्माण कब हुआ था? 1799 में महाराजा सवाई प्रताप सिंह के द्वारा हुआ था। अगला सवाल है, सरकारी रसीदे है जो विमोचन रिडीमेबल योग्य नहीं है। तो कौन से रसीदे नहीं है? राजस्व रसीदे। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सी धातु सबसे अधिक तन्य है? तो कौन सी धातु है? सोना। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौता भारत के निम्नलिखित में से किस आंदोलन से संबंधित था? तो ये संबंधित था सविनय अवज्ञा आंदोलन से। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा, जो कि 1930 में हुआ था। अगला सवाल है, डैश पूंजी उत्पादन के दौरान विविध कच्चे माल और हाथ पर पैसे को संदर्भित करता है। तो क्या संदर्भित करता है? क्रियाशील पूंजी। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन फ्रांसीसी क्रांति के आदर्शों से प्रेरित है? तो कौन है? टीपू सुल्तान। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा, टीपू सुल्तान, जो कि हैदर अली के बेटे हैं। अगला सवाल है, पत्ती की निचली सतह पर स्थित छोटे छिद्रों को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं रंध्र। क्या कहते हैं? रंध्र। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, डैश प्रकृति में रेतीली और गुण में लवणीय होती है। तो शुष्क मिट्टी प्रकृति में रेतीली और गुण में लवणीय होती है। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, भारतीय उपखंड में जन्म लेने वाला कौन सा भक्ति संगीत सूफी संगीत का रूप है? तो कौन सा है? कव्वाली। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सी सिंधु नदी की उपनदी नहीं है? तो रावी है, चीनाब है, झेलम है, गंगा नहीं है। तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिंधु नदी की कुल लंबाई कितनी है?
2880 किलोमीटर। और इसका उगम स्थल कहाँ पर है? तिब्बत के मानस सरोवर में। और ये नदी तीन देशों से गुजरती है। कौन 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 से? चीन, भारत और पाकिस्तान से। ये पॉइंट भी आप याद रखिएगा। अगला सवाल है, डैश जम्मू और कश्मीर के बंजारे हैं, तो कौन है? गुज्जर बकरवाल। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, कैसे लगी वीडियो? अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और सब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.